कि ऑब कि आप यह यह दो फ्रेंट्स में हूं अर्दूक आजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ यू हमें जी जोइन किया है साजिक तार साफ ने जो के पॉलिटिकल ऐनालिस्ट है बहुत शुक्रिया सब कहई आप ने जॉइन किया है सामने और जिस तरह की बाते हैं उन्हों ने की लिकिनन आपने देखी हमी बहुत हंगामा है और वो इस बात को मान रहे जो जो उनके किलाफ रिपोर्ट आई आप किस तरह देखने के आज कल जो कुछ हो रहे है डॉलर रेट अलबर्टा काफी नीचे गिया अरजू मेरे ख्या को इनको चाहिए था लंडन में उनको जो है पोर्ट मिले जाते हैं लेकिन यह इन्होंने अग्री किया हर चीज से खामोश हो गया और बलके काफी दिनों से आपने देखा हो गया कि आज इम्रान खासा पहली दफ़ार इन्होंने जब से वह फैसला आया है वह आए लेकिन इ चीज़ें इसी इंपॉर्टन चीज़ें जिसके उपर मैं बड़ा अपसेट हूं पीडिया के स्पोर्टर से एक तो मैं बताना यह चाहूंगा कि अभी तक जो है वह दूसरी साइड पर पंजाब में जहाएं और रिचेशन मनाए हैं वहां पे अभी जो है बादल वहां कह हैं अभी गाड़े बादल हैं वहां पे वहां पे हो यह रहा है कि इस वकत काफली के जो दस हैं उन्होंने कहा है कि हमें दस के दस हमें वजारते चाहिए और पी टी आई ने खासाब ने उसको रिफ्यूज कर दिया है और जो है उनको वह खत्रात है कि वह सकता है चौरी पर अग्रेसिबली बैठे हैं उन्हों ने भी थ्रेट किया है कि अगर वह भी लेटर लिख सकते हैं एलेक्शन कमिशन को के इन लोगों की जो एंपीए शिक्षा उसको से टैक कैंसल लिए एक तो वहां पर जो मुझे इतराज सबसे ज्यादा पी टी आई के वरकरों से है व मुलक के लिए बहुत पड़ा सानिया है और जिस पर पीटी आई के वरकरों में जो इस्तमाल किये हैं उन लोगों के खलाब जो शहीं हुए है एक दूसरे बहुत दुख हुआ है दूसरा दुख हुआ है कि पीटी आई आज रिपोर्ट आ चुकी है अमेरेकन मीडिया की तर वाले उन्होंने ट्वीट किया है कि पाकस्तान के अंदर से ये ड्रोन उडा जिस पर राना स्रावला साथ को आकर सफाई पेश करना है तो यह दो मुझे मैं समझता हूं कि यह जो इस बेंडिंग को बनाने वाले हैं उनको चाहिए कि इसको आप हैंडल करें क्योंकि वह हैं इन्हों में मेरा मकसद है कि अब वो किसी को नहीं बख़श लें इस वक्त वो सिर्फ और सिर्फ देखते हैं वो कहते हैं अमीर मौनी कब जा कि रियास्ते मदीना के तक पर बैठेंगे और पिर हमारा साफर अफ़गानस्तान की तरफ शुरू है अब यह सर कहीना कि पाक कि स्पीच सुनी जाए तो उसमें एक शारतन है लेकिन मैं मैंने फुद उस पर बड़ी रिसेच्च इस पर की है यहां लोकल मीडिया बे भी उनकी स्पीच में था कि हमारे किसी ऐलाइज में हमारी मदद की है और उसमें इशारे पाक्सान आदे लेकिन किर्गस्तान भी उस स्पेकुलेट करना और मुलकी मुफाद में जाके जब मुलक पहले ही डालर डाइसों पे हो आप पहले ही तन तन तरहा हो पूरी दुनिया में और खत्रात के बादल जो हैं आपके आसपास हो और उस वक्त आप इस इस चीज़ को फिफ जनरेशन बार की तरह यूज करें चल कि उनको जी रिश्वत में लुकरिटेव अपॉइंटमेंट्स दी गही हैं दो चीज़े मैं कहना चाहूंगा कि अगर आपकी खवातीन के कूपर करें तो वो पाकदामन खवातीन हो जाती है आप किसी की बीवी को उच्छा लें तो वो कोई और है अलाकि इनको यह नहीं प सब्सक्राइब के अब अब आपका गुजारा नहीं है क्योंकि आपने इसको एक मजभी कल्ट बना लिया है और जब भी अब मजभी कल्ट में जाते हैं आप बिलकुल आंखों से अंधे और कानों से बहरे हो जाते हैं इस वक्तित हैं कि हमारा अमीर मुमनीन जो है वो गल्त एटीपी के चाइना नराज बैठा है भारत के साथ आपने पहले अपने हलात खराब कर रखे हैं अफगानस्तान टीटीपी ने आपकी बार्डरी लाइन को एकसेप्ट आपकी सौवरेंटी को एकसेप्ट ही नहीं कर रहे हैं आपने अलग उसमाने साब को वहां भेज के व्करण आप बने अब ना सलाब हुआ तो कौन मदद करते में श plan को जाके पूछ की स्राय अब किस तरह किस तरह सुबहें श्रामाप किस तरह जिन खुञाएं लेकिन के किते हैं कि यह किते नहीं कन की पीच्छे जाना है सुप्रीम कोड के सामने धर्मा देना है एक नाइन में धर्माद अभी तक जलाओ खहराओ की पालिसीस हैं और कुछ भी नहीं और यह समख उस वक्त सीखेंगे जिस तरह के अब मैं उसकी क्या मिसाल दो मिसाल देनी भी अच्छी नहीं होती कि 71 में जिस तरह हुआ था कि कौम बिल्कुल आँखों से अंदी और कानों से ब मुझे तो उस पे भी इतरास था वो भी इतरास मुझे इसलिए था कि मैंने शायद आपके सेग्मेंट में इका था वो वहां पे गये हैं काला चेश्मा है च्छतरी रखी कि शायद धूप न लग जाए जिस तरह वोईस रैट राविल करता था दुनिया भूक से खुले आस चेक करो कैपन कूभी बन रही है कि लिए तो अगर फोटो आपके लिए गये हैं वहां पे अगर इसके आप्टेक्स के लिए गये हैं तो यह भी जयत्ती है और यहां घंटा देखें वोईस राइस टायल उपर जहाज से हलीकाप्टर से नजर मार के आ जाना यह यह इसमें लोगों में बैठते और साथ माली माली मदद करते हों कि खाने पीने की इश्या लेकर जाते हैं यह आदा घंटा उपर से चक्र लगाना बलके मैं तो यह कहूंगा हमारे अमीर मुमनीन आपने दौर में तो यह फरमाया करते थे कि बलके इन हालात में जब वहां पर कोई प्रकॉल में जाते थे इन्होंने भी बिलकुल वो जो प्राइम रिस्टर हाउस को कहते थे लाइबरेरी बनानी है जिस तरह कहते थे कुछ करें लोग मायूस हैं लेकिन लोग डरते बोलते नहीं है उसकी वज़ा है मुलतान से एंपिये बोला था तो उसके पीछे किस तरह इन्होंने ड्रोलिंग की थे इस वकत आपके सामने मैं मैं हरा होता रहता हूं कि इतना इस किस तरह से एक डिकेटर माइंड सेट हैं कि पीटी आई के एक बड़े सक पुराने वरकर ने प्रेश कांफरस में क्वेस्टिन किया था तो पीटी आई के जैलों ने मार मार कुस्त तरीके से इनों ने जेनलिस्टों को मारा मोसन बेक को माराा तूर्साथ कीस्टोरियां है हामद मीर की स्टोरियां जिपके कंदों में चड़े आया थे उनहीं के साथ यह किया है अब देखें काफ लीक की बारी है क्योंकि प्रिटी आई के बारे में मिशूर है ये बात कि अपने मोसंस को सबसे पहले वूजू है अपना इबरत का निशाना बराते हैं काफ लीग बालों की बारी है इस वकत मैंने आपके सेग्मेंट से पहले पहले एक आईटीकल पड़ा है उनके बारे मैं इसलिए मैं मैंशिन कर रहा था कि वह दैस दस MPs है उन्हें अपनी वैल्यू का अंताजा हो चुका है और इस वकत जो सियासत है उन पे होगी वह बजारत चाहिए और देखिया बागे कहां जाता है लेकिन जो कुछ भी हो रहा है उसमें स्टेट आप पाकस्तान की बेदरी नाजर नहीं आप लिक्तुल जी कह रहा है लेकिन सर कम से कम साथ साल के बाद कोई प्रैमिनिस्टर गया तो चाहए फोटो सेशन के लिए गया हो कुछ अन स्टान में अल-काइडा की चीफ पे उसके फॉरण बाद ही यह एकदम से डॉलर रेट कम हो गया है कहा जा रहा है कि आएम एफ भी पैसे देदेगा तो यह सब आपको कड़ियां जुडती में नहीं नजर आ रहे हैं देखे कड़ियां इसका इसका जो मुझे कड़ियां पकड़ा था जाएक मारा थे आज बाइडन साथ के हलात भी वही हैं उन्होंने जाएक इसको कर दिया उड़ा दिया उसमें और इसमें वो सकता है कही लोगों ने पैसे बनाए हो इसमें कोई शक्त नहीं है आप जो कह रही हैं अगर डाट जिस देखे ना हर एक तस्वीर का दो लोग होते हैं एक तस्वीर को दो लोग जो देख रहे होते हैं दोनों की उपीनियन डिफरेंट होती है उसके बारे में पासेबल है या तो माजी में आपने ना किया उसमा बिलादम जिस दिन से पाकिस्तान से पकड़े किये थे वेस्ट का उस दिन से आपके इंपर से कि आपका रोल जो है वैस्ट में जब डिसकस किया जाता है तो डबल गेमर आपको कहा जाता है कि आप दो थारी तरवार हैं दोनों साइडों से काटते हैं इसके बारे में तो कोई दो रहा है नहीं इसमें बिल्कुल है मैं एंगरी करूंगा लेकिन है हैं स्पेकुलेशन से इसके बारे में कुछ ठोस श्वाहिद भी मौजूद रही है वो जो अब्दुल्ला है उनके वाइस प्रेजेंट जो वहां से भागे वे हैं वो भी अपनी बातें कर रहे हैं वरना तो आप जो दूसरी अगर कार्जू बात की जाए तो वह जो हमारा है उसके बारे में भी खबरें आ रही हैं क्योंकि आजकर खबरों का तो एक बाजार गरम हो जाता है ने उनके बारे में भी ब्लोच सेपरेटेस्ट जो है वो उसके बारे में भी कन्फूजन क्रियेट करने की जा रही है उसके बारे में भी मैं सुन रहा हो कि बातें इस तरह क क्योंकि मैं खुद एक law का student हूँ तो जब भी किसी चीज को देखते हैं तो उसकी credibility देखनी होती है कि उसका character क्या है उसका past क्या है और उसका society के अंदर उसकी उसकी क्या standing भी है witness जो credibility होती है उसी लिहाज से मेरा नदर में मैं news को भी उसी news जो media outlets जहां से मैं अपनी research करता हूँ I always follow by the I see their credibility, their past, their standing, their rating और उस पर जाके मैं कोशिश करता हूँ कि अपनी opinion को build करूँ इसलिए मैं कह रहा था कि यह भी speculation है इसके बारे में भी कुछ कहा नहीं जा सकता ना तो इस एमान दाजवारी के बारे में कहा जा सकत है ना इसके बारे में कहा जा सकता है कि helicopter हादसा क्या हुए है तो मैं जो अभी तरने लाइक कर रहा हूँ I SDR की जो उनकी थी statement और जो मैंने आज यह ख़बर पढ़ी है किर्गस्तान के हवाले से मैंने American media वे पढ़ी है और बड़े बास वसूख रजाय से पढ़ी है कि वह से फ्लाइ करके आया था तो अब दूसरे एंटेलिजनस शेरिंग इंटेलिजनस शेरिंग के बारे में राय हो सकती है हाँ उसमें यह जरूर मैं कहूंगा कि जब उस एरिये में जहां एमान अजवारी साब ठहरे वे थे पाश एरिया था वहां डिप्लोमेट ज्यादा रहत देखा जारा है अमेरिकंज की नजर में यहां पर इतने लोग कर रहे हैं कि वहां से बीटलिजनस हो सक्कती है क्योंकि इस वक्त वहां पर जो तालबान है वहां पर अकानभी बहुत खराब है और अलजवाही साथ के तो उपर जो कीमत थी 25 मिलियन डालर थी वो थोड़ी सी बिल्कुल चीप लेकिन साइब जैसे कि आप अमेरिका में हैं और आज कल करी लोग ये भी कह रहे हैं कि अमेरिका ने कोई भी जंग जो है युएस ने अपनी जमीन से नहीं लड़ी वह हमेशा दूसरों की जमीन से जंग लड़ी गई है तो आजकल भी जो है चाइना और स्कानस्तान से निकले जिस तरीके से लुक्रेन में कुछ नहीं कर पाएं तो यह मिड्डरम अलेक्शन है उस पर यह लोगों को कुछ ना कुछ देना चाहते दिन देखें और इंफलेशन से महेंगाई के अहलाद इतने खराब हैं अमेरिका के अंदर कि जिसकी हद नहीं गया और इन्होंने उसके उससे लोगों के तौजव हिटानी थी एक तो उस चीज़ के लिए ये दो चीज़ें की गए दोनों एक तो वो एमान जवारी और दूसरा जो ताइवान का दौरा अब उसके असरात क्या हैं आज आप देखें तो उन्होंने गहरा डाल लिया है वो लेकिन उस लेकिन एक मैं यह बाद बताना चाहूंगा कि माजी के हवाले से अब बाइडन साब के मैं बाइडन साब के दौरे से आना चाहता हूं रिसेंटली अभी साड़े पांच बिलियन डालर के आर्मामेट्स की डील हुई है दो कैंट्री के से साथी रेडिया तीन बि अब इटी में के लिए लिए साड़े पांच बिलियन रीड पस्कैंड उसके पाद उनका सव्केट यहां बनानाता था एक अब तो यहां पर जितनी स्पीड से इन्हों ने त्यारे बनाए थे तो यह एक सीक्रट था यह एक जब तक उसको कम्पीट ना किया रहा था लेकिन जब खतन हुई वार उसके बाद वोन फैक्टरियों में यह काम जारी रखना चाहते थे यह this is a history of American foreign policy और उस असले को बेचने के लिए they need the battlegrounds, they need the trouble in the areas, South America में हुआ, Middle East में हुआ, यह सारे चाहिए, वार्वेस अकानमी, जाहरे यह त्यारे बनाएंगे, F-18 कहां बेचेंगे, F-35 कहां बेचेंगे, Tama Hak, Mazzail कहां बेचेंगे, तो यह सारी उनके लिए marketing campaign है, और मुझे आज तक याद है, मैं public debate और public speaking का बहुत बड़ा फैन हूँ, का मेरे मुझे अभी तक भूता नहीं है, जब September 11 के बाद desert storm juncture हो ही थी, तो उस वकित Congress के अंदर speeches में, मैंने एक चीज़ लग की थी, उन्होंने, हमारे जो Congressmen थे, वो यह कहते थे, कि आपका क्या खाल, ह we cannot build good cars, we can, लेकिन हमारी priority नहीं, our priority is space, our priority is armaments, तो हम उनी पर focus रखना चाहते हैं, आज देखें अगर अमेरिका के हवाले से, अगर इसकी discuss की जाएं चीज़ें, तो internet इस वकित सबसे बड़ा लेकिए, उसका mainframe बिल्ड करने वाले कौन, Facebook, Twitter, कहां की हैं, बड़ी-बड़ी क से इस वकित अमेरिका जो फुद जंग में नहीं जाता, ship carrier जाते हैं उनके, या आप आप देख रहे होंगे कि आगे, बलके आगे सिर्फ ground आर्मी जो हां जाएगी, जंग जीतने के बाद ये concept है, लेकिन जंगे अब इनसान नहीं जाके लड़ेंगे future में, वह missile system, drone system के साथ ही होंगी, लेकिन ground पे जाके लेटराँ, take over करना या manage करना या उस चीज को, उसके लिए physical लोग जाय करेंगे, लेकिन अब वो physical जंग का दोर नहीं रहा, बलके अब तो आने वाले दिनों में देखा जाएगा, China जो है, जिसरा मैंने देख रहा था, China सबसे बड़ा जो उनक से आती थी, इंपोर्ट होती थी, उसको नहीं रोख दिया है, दूसरा उन्होंने उसका बार्गो कर देंगे, छोटा सा आइलेंड है, अंदर जाने आने देंगे, और ताइवान के अलात इस तरह भी चोप कर देंगे, क्योंकि सबसे पहले तो बात की है कि वो यहां से दू सब्सक्राइब करेंगा ताइवान की वरना ताइवान विल डिल बाइदमसर्फ पूछना चामडी क्या यह चाइना और अमेरिका के वीच में जो चल रही है टेंशन, इसका कोई किसी किसम के कोई असरात क्या पाकिस्तान पे भी आ सकते हैं क्योंकि जाहिर हैं को किसी एक का साथ देना पड़ेगा? नहीं, आपका माजी अगर देखा जाए तो आप उसी का साथ देते हैं जहां से पैसे आप को आते हैं. आपने 26 बिलियन डालग बनाना था, बना लिया आपने सी पैक के हवाले से, अब वो छोड़ दिया, आप इस वकत आई हैं, मैं के कदमों में प चलती हैं, वो डालरों से चलती हैं. तो वो डालर और पौंड आपका सारा कुछ है, लंदन से आपके डिसीयन होते हैं सारे, आप उसी का साथ देंगे जो आपको पैसे देगा, आपकी ओरिजिनल दो चीज़ें आपके अंदर नहीं होंगी, ना थी ना होंगी, नैशनलिज साल ये दूँगा आरजू, अगर किसी को मुखालता हो, डिबेट करना चाहता हो, तो सबसे पहले वो ये रिसर्च करके आए, कि आपके रूलिंग अलीट जिब रिटायर होती, तो वो कहा होती हैं, उन में से बड़े चल्ड लोग हैं कि कि जो पाकिसान में होते हैं, बाकि दो साल, तीन साल हो, जब आपने आप प्रफेशन की पीक पर हो, बचे आपके फॉर्न लैशनल एडिटी ले चुके हो, आपका घर बाहर बन चुका हो, आखरी दो सालों में आप फिर डिसीजन पाकस्तान के बारे में लेंगे, या अपनी रिटायरमेंट के बाद की जिवि मिल्कल जाय मुलके साथ कुछ भी हो, लेकिन मुलक के बारे में देखना हो, तो जो आज कल के हलात हैं आपके, यह सोचें, मुझे लोग अक्सर पूछते हैं, जी पाकिस्तान इस हलात में किस तरह पहुंचा है, मैंने क्या चुहतर साल के कतामें कोल के पढ़ देखें, आज इमरान खान हो, नून लीग हो, काफ लीग हो, कुछ भी हो, आप देख लें, अब फात्मा जना के दोर में भी यही हलात हैं, उसके खलाफ भी वही कंपेंट थी जिस तरह की आज चल नहीं है, इसके बाद देख लें आप जिस तरह की, यह को पहली दफ़ा नहीं हो, लेकिन किसी को, मैंने आप वो कहा था, कि 74 साल से जो कुछ हो रहा था मूल के, मैं पैदा हुआ था, तो जब मैंने ख़बार पढ़नी शुरू की थी तो बापढ़ता था, पाकस्तान नाजक दोर से बज़ा था, पाकस्तान बस अब ने उस पे थोड़ी से चेंज आई, उस वकत प सच्थी, सच्थारीस घंटे खतम ही नहीं हो, लेकिन अफसोस ये है, कि जो मुल्क घंटों की बेश पे चल रहा है, घंटों की बेश.. उसका मुस्तग बिस तरह पय पैडेट किया जा सकती है यहां तो घंटों के पैस्पे डिसीर हो बिलकुल लेकिन ऐम इम्रान घं का नाम हम आपको लगता है कि इनको रिस्ट कर लिया जाएगा देखें तुप हां जो लोग भाङते हैं तो प्राइविट जहाज आप बांगते हैं यहां तो मुझे आप छोड़ी सी बाप बता है कि एसी अल में डाली है परवेजला इजाज से उड़के है लौर से इसलामबाद मलग रियास के जासे है तो वह आपको बता के जाएंगे इसलामबाद पर प्यार हो भी चेको मेरा नाम इसीयल में यहाई यह नहीं पतार है हैं जो पाकस्तान की मुस्तक्बिल के फैसले कर रहे हैं बैठके हम लोग हमारे जासे लोग बैठके यहां पर खैर आज की बात नहीं है बड़े अरसे जखून के आशू रो रहे मुझे तकलीफ किस चीज़ की आर्जू आज है वो तकलीफ यह है बलोचस्तान एक घरीब त हमने चोशना हो उससे पूछे ना उसके क्या हालात हैं आप दो मिनट कर देखें थरपार कर में आप और हिंदू हों आप पहले ही आपके हलात आप आप निशाना हों और उसमें आपका सारा कुछ खतम हो जाया है तो आपको आप अब घंटे दोनके वह भी तो घंटों के सा कि जितने आपके यह पिये अपके निए है जए करोणों ग्रोणों के जलसे करते हैं करोणों करूणों अगर इतने बिदा मुझ स अपने हाथों से मदद करें कि जाके उनको खाने पकवा पकवा के दें अब दुनिया भी अपनी समार ले आखरत भी समार ले वहां से जाके रियास्ते मदीना के इस तरह बैठते हैं अमीर बहुमनी जब आदा मुलक जो है वह सवाब में बैग गया हो और यह तखते इसलाम अबबाद में बैठके तक्रीदें कर रहा हो मुझे अफसोस हुए वह जमील के मौलाना जमील साहब बनीकाला जाने से पहले इतना बड़ा भाशन बारो ने दिया मुलक के सियासतदान को भी कहो यार कि चलो ब्लोचस्तान और सिंद में चले लोगों की मदद करें बच रहा है हम उसके नमाज पर उसके रिचुल्स पर जोर है उसकी फिलास्फी पर जोर नहीं इसलाम की फिलास्फी को समझने की कोशिशिक करो और मैं आखर में यह कहूंगा आरजू आप मुसलमान हिंदू क्रिस्टिन बाद में बनते हैं आप पैदा होते हैं पैसीते इंसान अग tomine बनाए गया हो बाद में आट दू बनाए गया हो लेकिन अगर जिसको इंसानियत की शरम ना चाहें ना अच्छा हीं न अच्छा था पलॉचिश्तान यसद्ध में इनसानियत तडप रही है वो बुलोची या वो मुसलमान नहीं है हिंदू नहीं है इंसान है सबसे पहले तो इन लोगों से मेरी गुजारश यह है अगर तुम रियास्ते मदीना यह अच्छा इस तरह तुम अमल पिर मारूफ करना है तो जाओ वहां बुलूचस्तान और सिंध में जाओ भागो यहां से श्रब तब ही लोगों को पता लगेगा कि यह लीडर है और उनके साथ कड़ें यह लीडर नहीं है तो पैसे लेकर लंदन से इनके बच्चे त यह तो लूटने के लिए आते हैं वो भी डालों और पांडों में इनको क्या पता है पाकिस्तान और इसलाम के इंसानियत क्या है मुझे दुख होता है बहुत दुख होता है तक की वीडियो जारी है वह पाग के पहुंच के हैं युएस सब चले मैं आप के चीफ आप स्टा लेकिन यह के धोका है धोका और कौम के इन्होंने आंखें बंद और कान बंद कर दिये हैं दुख यह है कि चार साल की इनकी परफॉर्मस तो देखना है आज आज इसमान बुजदार किदर है उसको तुमने वज़ारत तक नहीं दिए बिल्कुल और पहले भी उन्हें पप्टि का जाता था लेकिन देखते हैं कि अर्जू मुझे दो चीज़ने में दूख है पपट समझ के पपट बना के लाया गया था एक पपट को जाद किश्मीर बढ़ाया गया एक पपट को सुबस राद में बढ़ाया दुख हाद इस सतर साल का एक आदमी वजीर आजम पाकिस्तान कहते हैं लेकर आए थे मैंने वैसी साइट है और सर जिस भारत को और इस्राइल को और दूसरी कंट्री पे सुबाज शाम बुरा भला कहते हैं उनसे यह फंड्स लेते रहें वह सबूत भी तो आगए लेक्शन को जब लंदन म करें निकाल दिया सारा वही वालों ने पैसे दिया है ग्वादर बंद करें इन्होंने कर दी बंद करो लेकिन अर्जू दुनिया सारा देख रही है अफसोस यह है कि उनकी आंखों आंखें बंद है कान बंद है क्योंकि उसकी वज़ा यह है कि the man is not a politician anymore the man is a head of a religious cult and he is a real momani that he played the card very well history लिखी जाएगी लिखना पर है लिकिन इस बंदे का नाम भी लिखा जाएगा कि एक playboy आया किस त्रीके से मेरा मकसद बूच गया फिर उसमें सारा किस त्रीके से पहले उसने कहा दिया पाक्तस्तान फिर उसने खाया आओ रियास्ते मधीना बनाए आओ अमीर पिर मौम नीव फिर वो कहता है प्रखंबर सारे भी स्यासी नौस विल्ला वो आपने आपको प्रखंबर की स्वाल पूछा जाएगा के इंवरान कांग को सब्सक्राइब इस वक्त तो अब आखरी स्टेज रही है कि स्पीकर से फूके मार के यह किया करें और हर एक बंदे को एक एक त overly आज करें गैंए रात को सोने के लिएये सोने से पर अदफ दीक मारते हैं हमारे बाबा झी हमेर तुम पानी हाथ में पकड़ो पाकस्तान पुबेद नहीं करना चाहिए का हम किसी मैंजजे किसी का इंतिजार करें कि शायद कुछ बेदरी आजाए बहुत शुक्रिया सर्थ बहुत मिर्बारी आर्जू और आपको और आपके देखने करीए मेरी देरों दौा हैं आज मेरी दौा है कि आल्ला अप सब को अपने जामार में रखें पाकिस्तान को आपके देखने वालों को सब अपने जजा करें बहुत शुक्रिया सर्थ थांक्यू सॉमस्त